हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर जिशान आपके अपने यूट्यूब चैनल medical gyan में आप सभी का मोस्ट welcome करता हूं। आज मैं cefotaxime antibiotic का रिव्यू करना है, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने जा रहा हूं। cefotaxime की खोज उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी और इसका उपयोग उन्नीस सौ अस्सी में किया गया था। वैरायटी ऑफ बैक्टीरिया वर्क करती है, बैक्टीरिया को किल करके रोग से मुक्त करती है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है जो बैक्टीरिया के सेल को नुकसान पहुंचाती है। बीटा लैक्टम antibiotic होने की वजह से ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव दोनों तरह की बैक्टीरिया बहुत ही अच्छा वर्क करती है। बैक्टीरियल के ग्रोथ को रोक देती है, उसे स्टॉप कर देती है, उसे आगे नहीं बढ़ने देती है, बैक्टीरिया को किल करके शरीर से रोग मुक्त कर देती है। इसे बहुत सारी कंपनियां बनाती है, बहुत सारे ब्रांड नेम से आता है। taxim के नाम से आता है जिसे एल्केम कंपनी बनाती है, ओसेफ के नाम से आता है जिसे माइक्रो लैब बनाता है, और ओमनीसेफ के नाम से आता है जिसे अरिस्टो फार्मास्यूटिकल बनाती है। इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखते रहिएगा, आपको पूरा इस वीडियो में सीख जाएंगे, आप प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा। cefotaxime का मेडिकल यूज़ क्या है, इसका डोज कितना है, एडल्ट में कितना है और बच्चों में कितना है, और इसके यूज़ करने से शरीर पर क्या साइड इफेक्ट देख सकते हैं और इसकी प्राइस कितने की आती है। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दिए, आपके हेल्थ से जुड़ी सभी जानकारियाँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन द्वारा मिल सके। किसी रोग के बारे में, किसी भी मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। चलिए जानते हैं cefotaxime antibiotic का यूज़। अब मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ cefotaxime injection का मेडिकल यूज़ क्या है। Joint infection, skin infection, pneumonia, meningitis में, urinary tract infection, septicaemia, cellulitis, intra abdominal infection, peritonitis, typhoid बुखार में, ब्रोंकाइटिस में, सूजक में, ब्लड इन्फेक्शन में इसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट रखा गया है cefotaxime antibiotic का। इसकी डोज की बात कर ले, सौ से डेढ़ सौ M G per K G per day, two divided dose सुबह शाम यूज कर सकते हैं, रोगी के रोग के अनुसार और उसके वजन के अनुसार यूज किया जा सकता है। cefotaxime injection intravenous और इंट्रामस्कुलर ही यूज किया जा सकता है। cefotaxime की प्राइस की बात कर ले तो बहुत सारी ब्रांड नेम से बहुत सारी कंपनियां आती है, तीस से साठ रुपये का आता है। अगर आप थोड़ा मेडिकल स्टोर वाले से बार्गेनिंग कर रहे हैं तो आपको दस परसेंट तक डिस्काउंट भी दे सकता है। cefotaxime antibiotic pregnant lady और ब्रेस्ट फीडिंग कराने लेडीज़ में सेफ है, लेकिन इसको यूज़ करते समय अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी चाहिए, उसके बाद ही यूज़ करना चाहिए। cefotaxime antibiotic का यूज़ करने से शरीर पे क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं, साइड इफेक्ट देख सकते हैं। उल्टी हो सकती है, मतली हो सकती है, चक्कर हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, बुखार हो सकता है और ड्रग्स एलर्जी हो सकती है। ऐसा कोई भी साइन सिम्टम दिखाई दे तो दवा का यूज़ करना बिल्कुल बंद कर दे, अपने डॉक्टर से संपर्क करें। बिना डॉक्टर की सलाह किसी प्रकार की दवा का यूज़ न करें, आपके सेहत के लिए नुकसानदेह है। अगर मेरे द्वारा बताई हुई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दी, वीडियो को अन्य लोगों तक शेयर कर दी, जानकारी अन्य लोगों तक पहुँच सके। मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।